पाकिस्तान के इस्लामाबाद की रहने वाली महिला रोजीना को भारतीय सैनिकों ने हिरासत में ले लिया। जी हाँ, ये खबर जो है Poonch क्षेत्र से आ रही है, Poonch जिले से आ रही है, चक्कां दा बाग क्षेत्र से आ रही है, जहां पर एक महिला ने, जिसका नाम रोजीना है, जो पाकिस्तान के इस्लामाबाद की रहने वाली है, उसने भारतीय क्षेत्र में प्रवेश करने की कोशिश की, जिसके बाद नियंत्रण रेखा पर LOC पर सतर्क जवानों ने उसे हिरासत में ले लिया। फिलहाल जांच की जा रही है और पता लगाया जा रहा है कि किस मंशा से ये महिला भारतीय क्षेत्र में प्रवेश कर गई। इसका दूसरा पहलू यह भी है कि कुछ व्यक्ति मेंटली इल होने के कारण, बीमार होने के कारण जो है इस ओर से उस ओर चले जाते हैं और उस ओर से इस ओर आ जाते हैं। और यहाँ पर हमने कई बार देखा है कि कई इनोसेंट पीपल जो हैं वो भारतीय क्षेत्र में प्रवेश कर जाते हैं और कई बार भारतीय क्षेत्र से बीमार व्यक्ति पाकिस्तान की ओर चले जाते हैं, जो जांच का विषय है और उसके बाद उनको लौटाया भी जाता है। लेकिन फिलहाल मंशा का पता किया जा रहा है, इंटेंशन का पता किया जा रहा है कि किस मंशा से, किस इंटेंशन से ये महिला यहाँ पर प्रवेश कर गई। ये महिला जो है इसका नाम रोजीना है, जो पाकिस्तान के इस्लामाबाद की रहने वाली है और भारतीय क्षेत्र में प्रवेश करने पर नियंत्रण रेखा को पार करने के बाद इसको हिरासत में ले लिया गया है। घुसपैठ की बात करें तो लगातार पाकिस्तान की ओर से घुसपैठ के प्रयास किए जाते हैं, जिसको हमारे सतर्क जवान हमेशा नाकाम बना देते हैं। पाकिस्तान की तरफ से एक बार फिर से हम यूं कहेंगे कि प्रयास किया गया, लेकिन मंशा की इंटेंशन की ओर इशारा भी कर रहा हूं, इसका पता किया जा रहा है, जांच की जा रही है और पता लगाया जा रहा है कि किन कारणों से, किस मोटिव से ये महिला यहां पर प्रवेश कर गई। दो पहलू हैं कि महिला को अगर हम बोलें कि वो घुसपैठ नहीं कर सकती, महिला आतंकवादी नहीं हो सकती, लेकिन कई उदाहरण जो है हमारे सामने पहले भी यहाँ पर आ चुके हैं कि महिलाएं जो हैं वो भी आतंकवादी गतिविधियों में संलिप्त पाई गई हैं, इसलिए इस पहलू को भी हम इग्नोर नहीं कर सकते। और दूसरा पहलू ये है कि कुछ व्यक्ति मेंटली तौर पर बीमार होते हैं और इसी कारणवश वो बॉर्डर क्रॉस कर जाते हैं, LOC क्रॉस कर जाते हैं। इसीलिए जांच की जा रही है और जांच पड़ताल के बाद ये स्पष्ट हो जाएगा कि आखिर इस महिला की, जो इस्लामाबाद की रहने वाली है, उसकी आखिर मंशा क्या थी। इसी के साथ करण सिंह और मुझे यानी रितेश गुप्ता को दीजिए इजाजत, फिर मिलेंगे। नमस्कार।